नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Pariksha Plus पर। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे बाकी के जो आपके क्वेश्चंस बचे थे 2019 के प्रीवियस ईयर UP TET के क्वेश्चंस, वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। हर बार की तरह वीडियो को शुरुआत करने से पहले आप सभी को मैं बता दूं, हमारे Pariksha Plus ऐप पर कुछ बैचेस चल रहे हैं, सुपर टेट, UP TET, CTET, ये शिक्षक भर्ती से रिलेटेड है। अगर आप इन सभी में इनरोल होना चाहते हैं या इनमें से किसी में भी इनरोल होना चाहते हैं तो आप इन दो दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। कॉल करके आप अपनी इंक्वायरी ले सकते हैं और उसके बाद डेमो लेके आप इसमें इनरोल होना चाहें तो हो सकते हैं। क्लियर है आप सभी को? बहुत ही ऑप्टिमम फीस हमारे यहाँ रखी जाती है जिसमें आपको क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है। तो बिना टाइम को हम लोग गंवाएं, सबसे पहले हम लोग अपने क्वेश्चंस पर मूव करेंगे और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बात कर लेते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन में हमारा है कि उस पाइथागोरियन त्रिएक को ज्ञात कीजिए जिसकी सबसे छोटी संख्या आठ है। ठीक है, अब सबसे छोटी संख्या आठ है, उसके अलावा जो ऑप्शन है वो हम सबसे पहले कट कर देंगे, छः आठ दस, क्योंकि सबसे छोटी संख्या इसमें छः है इसलिए हमारा ये गलत हो जाएगा। अब हम लोग इन तीनों में से एक आंसर हमारा होगा, होगा क्या ये हमें देखना है। ठीक है, तो अब पाइथागोरियन त्रिक का फॉर्मूला आप सभी को पता होना चाहिए कि जो सबसे बड़ी संख्या होती है यानी कि कर्ण का स्क्वायर होता है वो आपका बाकी दो संख्याओं के योग के बराबर होता है। ठीक है, क्लियर है आप सभी को? तो पहले ऑप्शन यानी कि बी नंबर ऑप्शन को अगर हम लोग सॉल्व करके देखते हैं तो क्या होता है कि दस का स्क्वायर अगर हम लोग निकालें तो आठ का स्क्वायर और नौ के स्क्वायर के योग के अगर बराबर होता है तो ये हमारा सही हो जाएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। दस का स्क्वायर सौ होता है, आठ का होता है आपका सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर है ये, ओके, प्लस एटी वन। अब देखें तो ये हमारा बड़ा जा रहा है और ये नहीं जा रहा है, इक्वल नहीं हो रहा, तो ये हमारा गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी भी यहाँ से हमारा गलत हो गया, ए भी गलत हो गया। अब हम लोग थर्ड वाला देख लेते हैं। देखो सत्रह का स्क्वायर, सत्रह का स्क्वायर बराबर आठ का स्क्वायर प्लस पंद्रह का स्क्वायर, ओके। अब सत्रह का स्क्वायर यानी कि टू एटी नाइन हो जाएगा आपका, आठ का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटी फोर और पंद्रह का हो जाएगा दो सौ पच्चीस, ठीक। अब टू एटी नाइन बराबर इन दोनों को ऐड करो, पाँच चार नौ छः दो आठ दो सौ नवासी, ये हमारा इक्वल हो रहा है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है? तो पाइथागोरियन त्रिक आपको पता चल गया होगा कैसे निकाला जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू आपसे पूछ रहा है कि जेड का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए संख्या नौ से विभाज्य है। ठीक है, संख्या आपकी क्या है, four one seven Z eight, संख्या नौ से विभाज्य है। सबसे पहले आपको डिविजिबिलिटी रूल पता होना चाहिए।
देखो लास्ट वीडियो में भी हम लोगों ने देखा था आठ का डिविजिबिलिटी रूल ज़रूरत पड़ी थी हमें, आज हम लोगों को नौ के डिविजिबिलिटी रूल की ज़रूरत पड़ रही है। तो मैं आप सभी को एक छोटा सा आ, क्या कहते हैं सजेशन देना चाहूँगी कि आप डिविजिबिलिटी रूल्स को एक से लेके वही ग्यारह तक के आपको पता होने चाहिए, ठीक है। अगर पता होंगे तो आपका एक सवाल गलत नहीं होगा, नहीं पता होंगे तो इस सवाल को आप किसी भी तरह से सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब नौ का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, सारे के सारे जो आपके डिजिट्स होते हैं उनको ऐड किया जाता है और जो नौ से विभाज्य होता है इसीलिए आपका नौ का डिविजिबिलिटी रूल कहलाता है, ठीक है। अब हम लोग इसको ऐड करके देख लेते हैं, चार प्लस एक प्लस सात प्लस जेड प्लस आठ। अब देख लो चार एक पाँच सात पाँच बारह आठ बीस, ट्वेंटी प्लस जेड। अब देखो नौ से विभाज्य होगा तभी ये संख्या नौ से विभाज्य मानी जाएगी डिविजिबिलिटी रूल के अनुसार। अब ट्वेंटी तो ये हो गया, अब हम नौ का पहाड़ा पढ़ के देखते हैं, नौ एक नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस। सत्ताईस में अगर हम लोग देखें तो बीस तो हमारे पास ऑलरेडी है, तो जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेवन हो जाएगी। क्लियर है आप सभी को यहाँ से, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। थ्री में आपसे पूछा है कि इक्कीस सौ साठ में टू की, ये जो आपका टू ए है बेसिकली ये टू की पावर्स हैं, जो भी आपका बगल में लिखा है ये सब पावर्स में लिखा हुआ है, ठीक है। तो इतना आप ध्यान रखिएगा। टू वन सिक्स जीरो बराबर टू की पावर ए इंटू थ्री की पावर बी इंटू फाइव की पावर सी है, ठीक है। अब थ्री की पावर ए इंटू टू की पावर माइनस बी इंटू फाइव की पावर माइनस सी का आपको मान निकालना है। कैसे निकालेंगे, चलिए सॉल्व करते हैं इसको। सबसे पहले टू वन सिक्स जीरो को हम लोग गुणनखंड कर लेंगे सारे, जिससे हमें टू थ्री और फाइव की वैल्यू, मतलब ए और बी और सी की वैल्यू पता चल जाएगी। दो से काटो एक जीरो आठ जीरो, ठीक है। फिर से दो से काटो फाइव फोर जीरो, फिर से दो से काटो टू, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, फिर से आपका दो से एक बार चला जाएगा, दो एकन दो, दो तिहाई छः, दो पंचे दस। अब आपका जाएगा तीन से, तीन से जाएगा तो तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, फिर से तीन से जाएगा पंद्रह, फिर से तीन से जाएगा पाँच बार जाएगा, अब पाँच से एक बार जाएगा। अब यहाँ से देखो दो की पावर चार, तीन की पावर तीन, पाँच की पावर एक, ठीक है। तो क्या आया आपका, दो की पावर चार, तीन की पावर तीन, पाँच की पावर एक बराबर है आपका टू की पावर ए इंटू थ्री की पावर बी इंटू फाइव की पावर सी। अब यहाँ से क्या आया हमारा, ए की वैल्यू आ गई चार, बी की आ गई तीन, सी की आ गई हमारी एक। अब हम वैल्यू को इसमें रख देंगे, तीन की पावर ए यानी कि तीन की पावर चार, ठीक, इंटू टू की पावर माइनस बी यानी कि टू की पावर माइनस थ्री इंटू फाइव की पावर माइनस सी यानी कि फाइव की पावर माइनस वन। क्लियर है आप सभी को? अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तीन की पावर चार यानी कि तीन त्रिका नौ तीन सत्ताईस तीन इक्यासी हो जाएगा। ये वैल्यू माइनस में है तो ये नीचे चली जाएंगी, दो दूनी चार दूनी आठ और पाँच यानी कि इक्यासी देखो अब इसको क्या करेंगे, तीन की पावर चार था हमारा इक्यासी हो जाएगा, दो की पावर माइनस तीन था इसलिए आपकी वैल्यू नीचे में चली जाएगी, तो दो दूनी चार दूनी आठ नीचे आ जाएगा। फाइव की पावर माइनस वन भी था इसलिए ये भी वैल्यू नीचे में चली जाएगी क्योंकि माइनस में है पावर, तो आपका ये हो जाएगा, तो एट्टी वन अपॉन आठ पंचे चालीस आपका आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। फोर में आप आपसे क्या पूछा गया है, एक्स की वैल्यू आपसे पूछी गई है। अब इसमें क्या है, अब देखो ये पजल वाला सवाल है, ठीक है, पजल वाला सवाल है, यानी कि आपको अपना कॉमन सेंस दौड़ाना पड़ेगा कि ये वैल्यू कैसे निकाली जा सकती है, ठीक। तो देखो सीधा सीधा सा आपको फॉर्मूला, मतलब फॉर्मूला क्या आप देख पा रहे होंगे इसमें, जैसे टू के सामने एट लिखा है, थ्री के सामने ट्वेंटी सेवन लिखा, फोर के सामने सिक्सटी फोर लिखा है, एक के सामने एक्स लिखा है, एक्स की वैल्यू हमसे पूछी है। तो अगर तीन का क्यूब देखें तो ट्वेंटी सेवन होता है, चार का क्यूब देखें तो सिक्सटी फोर होता है, दो का क्यूब देखें तो एट होता है। ऐसे एक का क्यूब कितना हो जाएगा, एक का क्यूब आपका रहेगा कितना, वन ही रहेगा, इसलिए आपका एक आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। फाइव आपसे कह रहा है कि A plus B upon C बराबर B plus C upon A बराबर C plus A upon B बराबर के है, तो के की वैल्यू आपसे निकाल निकालनी है, ठीक। अब हम लोग इसको कैसे सॉल्व कर लेंगे, देखो तीनों चीज़ें और बराबर में के है तो हम एक एक चीज़ के बराबर के रखते जाएंगे और हमारी वैल्यू आ जाएगी। कैसे आएगी, A plus B upon C बराबर के रख लेंगे तो ए प्लस बी की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, सी के। इसी तरह से यहाँ से क्या आ जाएगा, बी प्लस सी की वैल्यू आ जाएगी ए के। इसी तरह से आ जाएगी आपकी सी प्लस ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, बी के, ठीक। क्लियर है। अब इन तीनों समीकरण को, ये मान लो एक है, ये दो है और ये तीन है, समीकरण एक, दो और तीन को अगर हम लोग ऐड करेंगे तो क्या आएगा, देखो ये a plus B, B plus C, C plus A, यानी कि दो बार a plus B plus C आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा a plus B plus C के, ठीक है। अब क्या आएगा आपका, दो बार a plus B plus C और यहाँ पे के अगर कॉमन ले लेंगे तो फिर से आ जाएगा a plus B plus C, ठीक है। पिछला जो सॉल्व किया था उससे यही हमारा आ रहा, a plus B plus C, A plus B plus C cut जाएंगे तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, दो आ जाएगी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से आपका राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स आपसे पूछ रहा है कि 1.2 सेंटीमीटर, 4.2 सेंटीमीटर, 5.9 सेंटीमीटर और 8.1 सेंटीमीटर लंबाई की किसी भी तीन किसी भी तीन भुजाओं के संभव त्रिभुजों की संख्या आपको बतानी है। अब देखो ये जो सवाल है आपका, इसमें आपसे क्या है कि चार आपको वैल्यू दे दी गई है और आपसे इन्होंने बोला है कि हमें भाई कोई भी तीन वैल्यू आप ले लो, तीन वैल्यू में से हमें बता दो कि कितने त्रिभुज बनेंगे, ठीक है। तो अब आपको त्रिभुज की प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए कि क्या होती है। तो त्रिभुज की जो प्रॉपर्टी होती है वो आप सभी ने पढ़ी होगी कि को त्रिभुज की त्रिभुज की दो छोटी भुजाएं, क्या? त्रिभुज की दो छोटी भुजाएं, भुजाएं दो भुजाएं यानी कि जो छोटी होंगी, दो छोटी भुजाएं, इनका जो योग होता है, दो छोटी भुजाओं का योग जो होता है वो आपका किसके बराबर होता है? तीसरी भुजा से सदैव बड़ा होना चाहिए, तीसरी से बड़ा होना चाहिए, ठीक है, तीसरी से बड़ा होना चाहिए, तभी आप एक त्रिभुज का निर्माण कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम लोग वैल्यूज़ को ले लें तो वैल्यू अगर हम लोग लेंगे तो क्या होता है कि सबसे पहले हम लोग मान लो वैल्यू ले ले रहे हैं 4.2 सेंटीमीटर, 5.9 सेंटीमीटर और 8.1 सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखो सबसे पहले फोर पॉइंट टू और फाइव पॉइंट नाइन की वैल्यू कितनी आ रही है आपकी, नौ दो ग्यारह, पाँच चार नौ और एक दस, टेन पॉइंट वन आ रही, जो कि आपकी बड़ी है किससे, एट पॉइंट वन से। तो हमारा त्रिभुज एक तो इससे बन जाएगा, एक त्रिभुज हमारा इन तीन वैल्यू से तो बन गया, बन गया कि नहीं बन गया। लेकिन अब आपका कंफ्यूजन दूर करने के लिए पहले तो हम एक त्रिभुज ये आंसर निकाल चुके कि हमारा तीन वैल्यू से एक त्रिभुज बन रहा है। अब आपको इसका हम एक एक और चीज़ बताते हैं। मान लो हम ये तीन वैल्यूज़ ले लें तो 1.2 और 4.2 को ऐड करके देखिए कितनी वैल्यू आएगी, पॉइंट फोर, चार और एक पाँच, फाइव पॉइंट फोर, फाइव पॉइंट फोर आपका फाइव पॉइंट नाइन से छोटा है, यानी कि हमारा त्रिभुज नहीं बनेगा। क्लियर है आप सभी को? तो आप इन तीन वैल्यूज़ को लेके एक त्रिभुज का निर्माण कर सकते हैं, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से सही हो जाएगा। क्लियर है? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। सेवन आपसे कह रहा है कि एक भिन्न का हर उसके अंश के दो गुने से एक अधिक है, ठीक है। भिन्न का अंश मान लो x है तो हर क्या हो जाएगा, अंश के दो गुने से एक अधिक है। जो सवाल बोल रहा है वही हम करते जा रहे हैं। अंश में दो जोड़ने पर, अंश में दो जोड़ दिया, हर में से तीन घटाने पर तीन घटा दिया, हमें एक प्राप्त होता है। अब इसको सॉल्व कर लो, x plus two upon two x minus two बराबर वन, तो x प्लस टू की वैल्यू आ जाएगी टू एक्स माइनस टू, यहाँ से क्या आ जाएगा x प्लस टू बराबर टू एक्स माइनस टू, क्योंकि वो उधर चला जाएगा। अब x इधर ले जाओ और दो इधर ले आओ, तो टू एक्स माइनस एक्स बराबर टू प्लस टू हो जाएगा, टू एक्स, ये x हम इधर ले आए और ये माइनस टू मैंने इधर ले दिया, तो x की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, चार आ गई। क्लियर है? अब हमारी x की वैल्यू तो चार आ गई, लेकिन अब हमारी भिन्न क्या थी, जो हमारी भिन्न बनी थी वो क्या थी, x upon two x plus one, यही तो बनी थी, क्योंकि भिन्न का अंश जो हर था वो अंश के दो गुने से एक अधिक था। x की वैल्यू आई हमारी चार, तो हर जो हमारा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ और एक नौ, चार बटे नौ आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट आपसे कह रहा है कि महत्तम समापवर्त यानी कि H C F A comma eight, A comma eight की वैल्यू है चार और L C M A comma eight की वैल्यू है चौबीस। तो ए की वैल्यू आपसे पूछी है। अगर आप पेपर देने जा रहे हैं तो मैं मैं समझती हूँ कि आप सभी को H C F, L C M ये सारी छोटी छोटी चीज़ें तो आती होंगी, ठीक है। फिर भी आप इसको ऑप्शन से सॉल्व करने की कोशिश सबसे पहले कीजिए, ठीक है। जब ऑप्शन से आप रखेंगे, मान लो अगर आपने ए की वैल्यू दस रखी और अगर आपका दोनों चीज़ें आपकी सेटिस्फाई हो रही हैं तो आपका दस आंसर होगा। लेकिन इसमें जो सेटिस बेसिकली इसमें आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि ट्वेल्व आंसर है। जैसे बारह कॉमा आठ का जो एल एच सी एफ होगा, एच सी एफ होगा जो इसका एच सी एफ होगा वो चार होता है और बारह कॉमा आठ का जो एल सी एम होता है वो हमारा चौबीस होता है, ठीक है। और यही आपसे इन्होंने सवाल में बोला था। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप इसे सॉल्व करके देख सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, इसका आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है कि एक आयताकार खेत का विकर्ण सत्रह सेंटीमीटर है, उसका परिमाप छियालीस सेंटीमीटर है, खेत का क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। आपसे ये क्वेश्चन इन्होंने पूछा है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? इसको सॉल्व करना बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आयत का जो विकर्ण होता है, ठीक है, विकर्ण होता है यानी कि डी स्क्वायर की जो वैल्यू होती है वो आपकी किसके बराबर होती है, एल स्क्वायर और बी स्क्वायर के बराबर होती है कि नहीं होती है, ठीक है। क्योंकि आपका आयत ये होता है, ठीक है, विकर्ण ये होता है और ये हमारा ट्रिपलेट बन जाता है यानी कि पाइथागोरियन त्रिक बन जाता है, इसलिए आपका इसकी वैल्यू, इसका स्क्वायर जो होता है वो इन दोनों भुजाओं के योग के बराबर होता है। क्लियर है। विकर्ण आपका दिया है सत्रह मीटर, तो यहाँ से L square plus B square की वैल्यू हो जाएगी सत्रह का स्क्वायर, यानी कि L square plus B square की वैल्यू जो हो जाएगी टू एटी नाइन। ये हमारा हो जाएगा समीकरण एक। अब परिमाप इन्होंने बताया है कि छियालीस मीटर है, परिमाप छियालीस मीटर है यानी कि टू एल प्लस बी, यानी कि एक लंबाई एक लंबाई एक चौड़ाई एक चौड़ाई, इसकी वैल्यू है छियालीस, यानी कि एल प्लस बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेंटी थ्री, ऑप्शन समीकरण दो हो जाएगा। अब यहाँ से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व में हमारा क्या आया था, L square plus B square बराबर टू एटी नाइन और एल प्लस बी बराबर आया था ट्वेंटी थ्री, ठीक। अब इसको अगर हम लोग दोनों साइड, इस वाले इक्वेशन को अगर हम लोग दोनों साइड वर्ग कर दें तो हमारा आंसर आएगा एल प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर तेईस का स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ से आएगा L square plus B square plus two L B बराबर तेईस का स्क्वायर होता है फाइव टू नाइन, ठीक। अब एल स्क्वायर और बी स्क्वायर की वैल्यू हम लोग रख देंगे टू एटी नाइन, यानी कि टू एल बी बराबर हो जाएगा five twenty nine minus two eighty nine, ठीक।
टू एल बी बराबर हमारा क्या हो जाएगा, five twenty nine minus two eighty nine, ठीक। टू एल बी की वैल्यू क्या आएगी, जीरो, बारह में से आठ गया चार और चार में से दो गया दो। एल इंटू बी की वैल्यू आ गई आपकी कितनी, एक सौ बीस मीटर स्क्वायर, बारह दूनी चौबीस, क्षेत्रफल आ गया आपका एक सौ बीस metre square. Option number C यहाँ से सही हो जाएगा। क्लियर है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे पूछ रहा है कि इसको सरल करने पर आपको क्या प्राप्त होगा। देखो सर, संख्या आपकी क्या है, दो की पावर माइनस एक और इसकी भी पावर माइनस एक है, ठीक है। तो सबसे पहले जो पावर है इसको हम हटाने के लिए क्या करेंगे, दो की पावर माइनस एक नीचे आ जाएगा। अब दो की पावर माइनस एक नीचे है तो दो की पावर एक में चला जाएगा, तो इसकी मतलब नीचे से ऊपर ले जाएंगे तो दो की पावर एक आ जाएगा, यानी कि वैल्यू आएगी आपकी दो। अब दो में देख लो क्या क्या है, दो एक अभाज्य संख्या है, बताइए, दो एक अभाज्य संख्या है, बिल्कुल है। दो एक सम संख्या है, बिल्कुल है। दो का गुणक है, बिल्कुल सही है। तो A comma B comma C आपका ऑप्शन नंबर ए में है, इसलिए आपका ये सही हो जाएगा। विषम संख्या ये है नहीं, इसलिए आपका ये गलत हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन आपसे पूछ रहा है कि एक नियमित बहुभुज के आंतरिक एवं बाह्य कोणों के बीच का अंतर जो है वो आपको दे रहे हैं कितना, सिक्सटी डिग्री। तो आपसे ये पूछेंगे, पूछ रहे हैं कि बहुभुज में भुजाओं की संख्या कितनी है, ठीक है। अब आपको भुजाओं की संख्या बता, इन्हें बताने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। अगर आपको फॉर्मूला नहीं पता है तो आप इस सवाल को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अंतःकोण और बाह्य कोण दोनों का फॉर्मूला पता होना चाहिए। अब फॉर्मूला मैं आपको बताती हूँ। बहुभुज का जो प्रत्येक अंतःकोण अगर आप लोग निकालेंगे, जो आपका हर एक एक अंतःकोण होता है उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका अंतःकोण का जो फॉर्मूला है, अंतःकोण का जो फॉर्मूला है वो है आपका n minus two into one eighty upon n, ठीक। और जो आपका बाह्य कोण का है वो आपका होता है तीन सौ साठ बटे एन, ठीक। अब देखो क्या बोल रही है, बहुभुज के आंतरिक और बाह्य कोणों के बीच अंतर 60 डिग्री है, यानी कि इस इन दोनों के बीच अंतर जो है वो आपका 60 डिग्री है। अब इन दोनों के बीच अंतर हम लोग निकाल के इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो अंतःकोण वाला क्या था, n minus two into one eighty upon n minus तीन सौ साठ अपॉन एन बराबर सिक्सटी डिग्री दिया है हमें। अब इसको सॉल्व कर लो, एक सौ अस्सी एन माइनस तीन सौ साठ माइनस तीन सौ साठ और एन हमारा नीचे रहेगा बराबर साठ। क्लियर है आप सभी को? तो एक सौ अस्सी एन यहाँ से क्या आ जाएगा, एक सौ अस्सी एन माइनस माइनस तीन सौ साठ माइनस तीन सौ साठ था तो माइनस का सात सौ बीस हो जाएगा बराबर सिक्सटी एन हो जाएगा, क्योंकि अपॉन में एन है वो हम उस साइड ले लेंगे। ठीक, अब एक सौ अस्सी एन माइनस सिक्सटी एन बराबर सात सौ बीस। अब एक सौ बीस बचेगा यहाँ पे और एन बचेगा और सात सौ बीस बचेगा। अब इससे इसको काट दो तो छः आएगा, एन की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स। बहुभुज में भुजाओं की संख्या कितनी आ गई आपकी, सिक्स आ गई। क्लियर है आप सभी को? आई होप आपको सारे सवाल समझ में आ रहे होंगे। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक सीधी रेखा पर उपस्थित बिंदुओं की संख्या कितनी होती है, अनंत या दो या जीरो या एक। देखो रेखा कितनी भी बड़ी हम लोग ले सकते हैं, इतनी बड़ी ले सकते हैं, इतनी बड़ी ले सकते, हो सकता है इतनी बड़ी ले लें, हो सकता है इतनी बड़ी ले लें, तो आप बिंदुओं की संख्या नहीं बता सकते ना कितनी रख सकते हैं हम, तो इसलिए सीधी रेखा पे उपस्थित बिंदुओं की संख्या क्या होती है, अनंत होती है। ठीक है, बारह का ए सही हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। आज हमने बाकी के सारे सवाल सॉल्व किए हैं और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और वीडियो को ख़त्म करने से पहले हर बार की तरह आपको बता दूं, एल टी ग्रेड का हमारे यहाँ बैच चल रहा है, सिर्फ और सिर्फ सिक्स नाइन नाइन आपकी फ़ीस रखी गई है। अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है तो आप इन नंबर्स पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अब इंग्लिश के क्वेश्चंस के साथ, और प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चंस मैं आपको एग्जाम तक सॉल्व करा दूंगी, बिल्कुल परेशान होने की बात नहीं है। जुड़े रहिएगा हमारे साथ और तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखिएगा।